दोस्तों, हिलाने के लिए लोग वीपीएन का सहारा लेते हैं, लेकिन आज हम आपको बिना वीपीएन के ऐसी नगरी में ले जाएंगे जहां आपको चारों तरफ हवस का नंगा नाच दिखेगा। आज की इस मूवी में एक ऐसे लड़के की कहानी सुनाएंगे जो अपनी माँ और सौतेली माँ के साथ प्यास बुझाने की कोशिश करता है और साथ साथ उनको अपने पापा के साथ गपागप करते हुए चुपके से देखता है। कहानी की शुरुआत में सारा नाम की लड़की दिखाई जाती है जो बिना कपड़ों के बाथ टब में नहाने के लिए उतरती है। अपने तरबूजों को सहलाते हुए वो बाथ टब में बैठ जाती है और जैसे ही बाथ टब में लेटे लेटे अपने पैर से नल चालू करती है तभी उसको करंट लग जाता है और वो मर जाती है। फिर मूवी में एक साल बाद की स्टोरी दिखाई जाती है जहां हमें एलिस नाम की लड़की दिखाई जाती है जो पॉल की वाइफ होती है। एलिस पॉल की दूसरी वाइफ होती है, पहली वाइफ सारा होती है जो एक साल पहले मर चुकी थी। सारा का एक बेटा भी था जिसका नाम मार्कस होता है। मार्कस था तो बच्चा, लेकिन अपनी हरकतों से वो एक हवसी दरिंदा था। पॉल किसी बिजनेस के सिलसिले से बाहर जाता है तो वो एलिस को मार्कस का ध्यान रखने के लिए बोलता है, लेकिन वो बताता है कि मार्कस अपने बोर्डिंग स्कूल में है तो वो एक हफ्ते बाद में घर पे आएगा। एलिस घर आती है तो मार्कस उसको घर में ही दिखता है तो वो देखकर चौंक जाती है। फिर वो उससे पूछती है तो मार्कस बताता है कि चिकनगुनिया फैलने के कारण स्कूल वालों ने जल्दी छुट्टी कर दी है। अगले सीन में बाथरूम में मार्कस नहा रहा होता है तभी पॉल का फोन आता है। फिर पॉल एलिस से बात कर रहा था तब मार्कस उसके पीछे से अपने हाथ एलिस के पास लाता है और उसके संतरों को दबा देता है। संतरे दबते ही एलिस के मुंह से चीख निकल जाती है। वो मार्कस को देखती है, उसको गुस्सा तो बहुत आता है और उसका मन करता है कि वो अभी उसके अंडे फोड़ दे, लेकिन वो कुछ नहीं बोल पाती। एलिस मार्कस का ख्याल रखने में कोई कसर नहीं छोड़ती है, लेकिन मार्कस की हवस दिन बर दिन बढ़ती ही जाती है। कुछ दिन बाद में पॉल अपना काम निपटाकर वापस आ रहा होता है। एलिस और मार्कस उसको पिक करने एयरपोर्ट पर जाते हैं। वापस आते समय पॉल एलिस के संतरों को घूरता और उन्हें टच करता है। एलिस को भी मजा आता है और उसका ध्यान गाड़ी से हट जाता है। अचानक से उनका एक्सीडेंट होने ही वाला होता है, तभी एलिस कार को कंट्रोल कर लेती है। फिर वो जल्दी से घर आते हैं और अंदर की आग बुझाने के लिए कमरे में चले जाते हैं। वो दोनों अंदर बिस्तर में खेल रहे होते हैं और मार्कस गार्डन में खेल रहा होता है। रात को तीनों मिलकर एक होटल में खाना खाने जाते हैं। तब पॉल एलिस से पूछता कि मेरे रूम से पैसे किसने निकाले। तब एलिस मार्कस का नाम ले लेती है, लेकिन मार्कस इस बात से मना कर देता है और पूरा नाम एलिस का लग जाता है। फिर वो तीनों घर आ जाते हैं। घर आने के बाद में एलिस मार्कस के रूप में पैसे ढूंढने के लिए जाती है। पैसे तो नहीं मिलते, लेकिन वहाँ एक कागज़ का फटा टुकड़ा मिलता है। एलिस उसे अपने पास रख लेती है। मूवी का सीन चेंज होता है। मार्कस और पॉल स्विमिंग पूल में नहा रहे होते हैं और एलिस अपने हॉट अवतार में पास में लेटी रहती है। मार्कस पॉल को बताता है कि एलिस उसका जरा भी ध्यान नहीं रखती और उसने मेरे रूम की तलाशी भी ली है। पॉल बच्चा समझकर उसको इग्नोर कर देता है। एलिस ये सारी बातें सुन रही होती है। उसके बाद में एलिस को मार्कस पे डाउट होने लग जाता है तो वो पता करने के लिए उसके स्कूल में चली जाती है। तब प्रिंसिपल बताता है कि मार्कस की कोई छुट्टियां नहीं चल रही, बल्कि उसे स्कूल से निकाल दिया गया है। उन्होंने एक लेटर भी घर पे भेजा था जिसे मार्कस ने फाड़ दिया था और उसी के टुकड़े एलिस को मिले थे। स्कूल में प्रिंसिपल उसको बताता है कि मार्कस आसपास के घरों में ताक झाँक करता है और लोगों को चरम सुख का मजा लेते हुए देखता है और साथ ही अपनी टंकी भी खाली कर देता है। इन्हीं हरकतों की वजह से उसे स्कूल से निकाल दिया गया है।
एक दिन एलिस पॉल के साथ पार्टी में जाती है, जहां उसकी मुलाकात सोफी नाम की लड़की से होती है, जो कि सारा की अच्छी फ्रेंड थी। वो उसे बताती है कि सारा की बाथ टब में डूबने से मौत हो गई थी। फिर एलिस को लगने लग जाता कि ये सब मार्कस का ही किया धरा है। एलिस ये बातें पॉल को बताती है, लेकिन पॉल की एलिस से बहस हो जाती है इस बात पे। एलिस पता लगाने के लिए अपने रूम के ऊपर बने स्टोर रूम में जाती है। वहाँ उसको एक छेद दिखता है जिससे उसके रूम का बेड साफ दिखता है। तब एलिस को पता चलता है कि उसकी खुदाई का लाइव सेशन यहाँ से होता है। एलिस इस लाइव सेशन के बारे में मार्कस से पूछती है और कहती है कि तुम सारा को भी यहाँ से देखते थे। तब मार्कस बताता है कि सारा को देखने में उतना मज़ा नहीं आता था जितना तुम्हें। फिर एलिस सारा की मौत का कारण पूछती है तो मार्कस बहाना बना देता है कि सारा को दिल की बीमारी थी, उसी वजह से उसकी मौत हुई है। इसके बाद में एलिस उसकी मौत करंट लगने से बताती है। एलिस उसे सच बताने के लिए पैसे भी ऑफर करती है, लेकिन मार्कस मना कर देता है। मार्कस एलिस को ही मांग लेता है, वो उसकी लेना चाहता था। एलिस गुस्से में आकर एक एक कपड़े उतारने लग जाती है। तब मार्कस बताता है कि सारा को एक हार्ट की बीमारी थी जो कि उसे किसी डॉक्टर के लेटर से पता चली थी। एलिस को लगता है कि वो झूठ बोल रहा है और वहाँ से चली जाती है। एलिस स्टोर रूम वाले छेद के बारे में पॉल को बताती है और उसे कहती है कि यहाँ से वो हमारी गपागप देखता है, लेकिन वहाँ पे कोई छेद नहीं होता है। फिर एलिस और रिसर्च करती है, तब उसे पता चलता है कि सारा को मार्कस ने ही मारा है और वो मार्कस से सारा को मारने का कारण पूछती है। तब वो बताता है कि सारा उसको अच्छी नहीं लगती थी, उसको लड़कियों को टॉर्चर करने में मज़ा आता है और अब तुम्हारी बारी है। ये सब देखकर एलिस मेंटली डिस्टर्ब हो जाती है, सब उसे पागल समझने लग जाते हैं। उसके बाद में उसको पागल खाने में ले जाया जाता है। एलिस पागल खाने में दो से तीन महीने तक रहती है, वहाँ पे उसका पूरा ट्रीटमेंट चलता है और वह ठीक हो जाती है। ठीक होने के बाद में एलिस घर पे वापस आ जाती है। उसके बाद में एक दिन पॉल, एलिस और मार्कस पार्क में घूम रहे होते हैं। एलिस और पॉल आपस में बातें कर रहे होते हैं, मार्कस वहाँ पे खेल रहा होता है। कुछ देर बाद में एलिस और मार्कस आपस में बातें करते हैं और सारा की मौत पे डिस्कशन करने लग जाते हैं। इसके बाद में मार्कस अब एलिस को नहीं मारने के लिए कहता है क्योंकि एलिस को वह पसंद करने लगा था। एलिस भी मार्कस को बताती कि वो भी उसे पसंद करने लग गए, तो क्यों ना यहाँ पे पॉल को मारकर दोनों कहीं और रहने के लिए चले जाए, और इस बात पे दोनों एग्री कर लेते हैं। उसके बाद में एलिस मार्कस को किस कर देती है और तभी अचानक से एलिस को एक तेज स्पीड से गाड़ी आते हुए दिखाई देती है। एलिस मार्कस के डॉग का टॉय रोड पे फेंक देती है। मार्कस अपने डॉग को बचाने के लिए रोड पे जाता है और तभी गाड़ी की तेज टक्कर मार्कस को लगती है और उसी क्षण यहाँ पे मार्कस मर जाता है। इसके बाद में एलिस उसकी डेड बॉडी को देखकर मुस्कुराती।